हेलो दोस्तों दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसी इंटरनेशनल कंपनी की जो केवल एक झूठ बोलकर आज हज़ारों करोड़ों रुपए का ब्रांड बन चुकी है। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं Nike company की। Nike आज मार्केट में एक बहुत बड़ा लीडर बन चुका है। दुनिया भर के स्पोर्ट्स शूज़ लवर के लिए ये कोई नया नाम नहीं है। जितना बड़ा इस कंपनी का नाम है उतनी ही दिलचस्प इसकी कहानी भी है। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम यही जानेंगे कि Nike कैसे एक इतना बड़ा ब्रांड बन गया जो पूरी दुनिया में जाना जाता है। और हाँ दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं और इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें। चलिए शुरू करते हैं। इस कहानी की शुरुआत होती है साल उन्नीस सौ बासठ में। उन्नीस सौ बासठ में Phill knight ने, जो कि अमेरिकन नागरिक थे, उन्होंने स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी से एमबीए की डिग्री प्राप्त की। एमबीए की डिग्री प्राप्त करने के दौरान ही उन्होंने कुछ छोटे मोटे प्रोजेक्ट भी किए थे, लेकिन वो प्रोजेक्ट उतने कामयाब हो नहीं पाए थे। लेकिन उन प्रोजेक्ट को करते करते उनके दिमाग में आइडिया आ गया था कि मुझे भी कुछ अपना बिजनेस ही ट्राई करना है, कुछ ना कुछ मार्केट में नया ही करना है। लेकिन उनको ये बिल्कुल भी आइडिया नहीं था कि मुझे क्या करना है, कैसे करना है। लेकिन उन्होंने अमेरिका में वो एक ऐसा समय था जहाँ पर जापानी कैमरों ने जर्मन कैमरों को पूरी तरह से अमेरिकन मार्केट से रिप्लेस कर दिया था। तो उन्होंने वो अपने सामने होते हुए देखा था, तो इसीलिए उन्होंने भी ये सोचा कि क्यों ना जापानी जूते भी ऐसा ही कर सकते हैं, क्योंकि उस टाइम पे अमेरिकन मार्केट में एडिडास और प्यूमा जैसे बड़े ब्रांड की जूतों की काफ़ी अच्छी अमेरिका में डिमांड थी और काफ़ी ज़्यादा मार्केट, लगभग सारा ही मार्केट इन दोनों ही कंपनियों ने कवर किया हुआ था। तो Phill knight ने सोचा क्यों ना जापानी जूतों को लाकर अमेरिकन मार्केट में बेचा जाए। फिर वो टूरिस्ट वीज़ा लेकर जापान गए और जापान के कोबा शहर में घूमने के दौरान उन्होंने ओनिस्ता टाइगर के एक शोरूम को देखा जहां पर अच्छी खासी भीड़ लगी हुई थी। और ओनिस्ता टाइगर के जूते जापानी जूते थे, ये जूते रनर शूज़ थे। ये कंपनी रनर शूज़ बनाती थी और इसके जूते बेस्ट क्वालिटी के होते थे और बहुत लाइट वेट भी होते थे, जिनकी दुनिया भर में काफ़ी डिमांड थी। लेकिन प्रॉब्लम ये थी कि ये जूते अमेरिकन मार्केट में मिलते ही नहीं थे। तो Phill knight ने सोचा कि क्यों ना जापानी जूतों को ले जाकर अमेरिकन मार्केट में बेचा जाए, जहां पर ये एडिडास और प्यूमा जैसे ब्रांड को टक्कर दे सकते हैं। लेकिन समस्या ये थी कि ओनिस्ता टाइगर के मालिक से बात कैसे की जाएगी, क्योंकि उसके लिए उनके पास फंड भी नहीं था और वो ना किसी बड़ी कंपनी के मालिक थे जो उनके सामने वो प्रेजेंट कर सकें कि मेरी कंपनी ये है और हम इस तरह से काम करना चाहते हैं। इसलिए उन्होंने बहुत ही एक चालाकी से झूठ बोला। उन्होंने उनकी मीटिंग अरेंज हुई और उन्होंने ब्लू रिबन नामक कंपनी को अपना बताया और उन्होंने कहा कि हमारी एक ब्लू रिबन नामक कंपनी है, आप हमें ऑर्डर दीजिए, हम आपके जूतों को अमेरिकन मार्केट में काफ़ी अच्छे दामों पर बेचेंगे। और उनकी मीटिंग में उन्होंने ऐसा इम्प्रेस किया कि उनको पहला ऑर्डर भी उसका मिल गया और पहला ऑर्डर मिला उनको 300 जूतों का। और फिर सन उन्नीस सौ बासठ में उनके पास पहला ऑर्डर पहुंचा 300 जूतों का। उन्होंने 300 जूतों में से दो जोड़ी जूते अपने कोच Bill bowerman को दिए और Bill bowerman को ये जूते काफ़ी पसंद आए क्योंकि ये काफ़ी लाइट वेट थे और काफ़ी कंफर्टेबल थे। Bill bowerman Phill knight के कोच ही थे और उन्होंने उनसे आइडिया पहले भी शेयर किया हुआ था, तो उनको इस बारे में काफ़ी अच्छा नॉलेज थी और उनको पता भी था कि ये बंदा इस चीज़ में कुछ ना कुछ ज़रूर करेगा। साल उन्नीस में पहली शिपमेंट 300 जूते की उन्होंने रिसीव की, लेकिन ये इतने क्वालिटी में बेस्ट थे और इतने सस्ते रेट में अमेरिकन बाज़ार में बिके कि वो केवल दो या से तीन महीने में ही सारे जूते बिक गए। और फिर उन्होंने जुलाई में दूसरा ऑर्डर प्लेस किया जो कि तेरह सौ जोड़ी जूतों का था और ये जूते भी कुछ ही समय में बिक गए। और उनको पहले साल का जो प्रॉफिट हुआ वो हुआ करीब आठ हज़ार डॉलर का। आठ आठ हज़ार डॉलर भी उस टाइम पे अच्छी खासी रकम थी, लेकिन फिर अगली साल ही उनका टर्नओवर बीस हज़ार रुपये से ऊपर का हो गया और धीरे धीरे कंपनी ग्रो होने लगी। लेकिन साल उन्नीस सौ अड़सठ में bill bowerman के कुछ सुझावों के कारण ओनित्सुका टाइगर ने जूते जो बनाए थे वो और भी कंफर्टेबल और और भी लाइट वेट होने लगे, जिससे उनकी मार्केट, अमेरिकन मार्केट में जो वैल्यू थी और बढ़ गई और उनकी मांग इतनी बढ़ गई कि वो इसकी पूर्ति भी नहीं कर पा रहे थे। फिर उन्होंने इसका ऑर्डर दोबारा से जापान की ओनित्सुका टाइगर को दिया, लेकिन ये ऑर्डर इतना था कि ओनित्सुका टाइगर भी इस ऑर्डर को पूरा नहीं कर सकते थे और उन्होंने इनसे साफ कहा कि हमारी फर्स्ट प्रायोरिटी जापानी लोगों के लिए जूते बनाने की है, अगर उसके बाद बचेंगे तो हम अमेरिकन्स को देंगे, वरना हम आपको जूते नहीं दे पाएंगे। ये बात bill bowerman को काफ़ी बुरी लगी और उन्होंने सोचा कि क्यों ना इनके ऊपर निर्भर ना रह रहा जाए और अपनी तरह से अपने खुद से कुछ ना कुछ किया जाए। और इनका जो कॉन्ट्रैक्ट था वो उन्नीस सौ बहत्तर में पूरा होना था, लेकिन कॉन्ट्रैक्ट पूरा होने से पहले ही bill bowerman ने जो इनके जूते आते थे उनको स्टडी करना शुरू कर दिया। वो नए जूतों को आते ही उनको खोलकर अच्छी तरह से देखते थे कि इसमें किस तरह का मटेरियल का प्रयोग हुआ है और ये किस तरह से बनाया गया है। उसकी क्वालिटी को हूबहू कॉपी करके वो फिर अपने जूते बनाने लगे। और फिर इनका जो कॉन्ट्रैक्ट था वो साल उन्नीस सौ बहत्तर में ख़त्म हो गया। उन्नीस सौ बहत्तर में ख़त्म होते ही इन्होंने अपनी कंपनी nike की शुरुआत की और अपनी कंपनी nike बनाई। लेकिन उसी टाइम पे उन्नीस सौ बहत्तर में म्यूनिख में जो ओलंपिक हुए थे, उन ओलंपिक में इनके जूतों की डिमांड इतनी थी कि इनके जूते हाथों हाथ बिक गए और इनकी कंपनी जो इन्होंने nike बनाई थी वो एकदम से ग्रो होने लगी और इनको अच्छा खासा मुनाफा भी देने लगी। और देखते ही देखते कंपनी पूरी अमेरिकन मार्केट में छा गई और जो वहाँ पहले से एडिडास और प्यूमा जैसी बड़ी बड़ी कंपनी थी उनको पूरी तरह से इन्होंने रिप्लेस कर दिया। लेकिन फिर इन्होंने सोचा कि क्यों ना अपने एक ब्रांड को एक पहचान दी जाए। फिर सन उन्नीस सौ बहत्तर में इन्होंने स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के छात्रों को एक प्रोजेक्ट दिया कि आप हमारा एक बढ़िया सा लोगो तैयार करें। स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के लोगों ने एक बढ़िया सा इनका जो लोगो तैयार किया, जो कि आप देख सकते हैं आज भी उनका यही लोगो है। और उस लोगो को बनाने के लिए इनको पेमेंट के तौर पर पैंतीस रुपये दिए थे। तो पैंतीस रुपये में इनका एक बढ़िया सा मस्त लोगो तैयार हुआ, जो आज तक कंपनी की पहचान बना हुआ है। आज कंपनी के स्टोर लगभग हर देश में है, अमेरिका से लेकर चीन, भारत, हांगकांग, लगभग सभी देशों में आज nike के स्टोर हैं। और nike आज जूते, स्पोर्ट्स वेयर, कपड़े और हर तरह के स्पोर्ट्स वेयर भी बनाता है। और ये आज लगभग चालीस बिलियन डॉलर की कंपनी है और इसमें लगभग अस्सी हज़ार लोग काम करते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आपको आने वाली वीडियो में बहुत ही अच्छी अच्छी जानकारी मिल सके। So thank you for watching.